ह अगर हम ते बाद सबसक्वार को हो पान स्पूर फिर प्लस टू स्पॉर यद पास आजाए कगे एक्स divided by 4 plus y square divided by 2 equals to 1 तो यह हमारा ellipse है ठीक है अब किसी भी जनरल अगर हमारे पास tangent जिसके point पे है अगर वो tangent का point हमें गिवन है तो उस tangent की equation होती है ellipse के लिए हमारे पास x into x1 by a square plus y into y1 by b square equals to 1 ठीक है तो हमारे पास है आपर गिवन है की coordinate 1 है coordinate 1 है means y का coordinate हमारे पास बहना है तो y को अगर यहां one put करेंगे थे इस equation में अगर y को one put करें तो हमारे पास आजाएगा x square equals to 4 minus 2 यान x की value आजाएगी under root plus minus under root 2 ठीक है तो हमारे पास दो point आ जाएगे यहां से under root 2,1 and positive under root 2,1 ठीक है दो points आगे अब इस moment के लिए हमारे पास for this point for the point minus under root 2,1 इसके लिए हमारे पास हमारे tangent की equation होगी x into x1 हमारे पास minus under root 2 divided by a square है हमारे पास हमारे पास हमारे पास आजाएगा that minus under root 2x plus 2y एकोस तू फॉर एंड अगर हम यहां से अंडर रूट टू कॉमन निकालें यहां से अंडर रूट टू कॉमन हमारे पास आजाएगा अंडर रूट टू वाई माइनस एक्स और यहां से हमारे पास इसकी एक्वेशन मन जाएगी अंडर रूट टू वाई माइनस एक्स माइनस 2 under root 2 equal to 0 ठीक है तो यह हमारे पास tangent की equation आ गई है इस point के लिए ठीक है अब हम tangent की equation निकाल दें इस point के लिए तो for this point x into under root 2 divided by 4 plus y into 1 divided by 2 equals to 1 तो यहां से हमारे पास आ जाएगा under root 2x plus 2y equals to 4 and again अगर यहां से under root 2 common निकाल ले हम तो हमारे पास यहां आजाएगा under root 2y and यहां हमारे पास under root 2 into 2 under root 2 under root 2 is under root 2 cancel हमारे पास हमारे एक्वेशन में जाएगी x plus under root 2y minus 2 under root 2 equals to 0 यह हमारे दूसरे tangent की equation बन गई है the tangent at the point under root 2,1 तो अगर options में compare करें तो आबब हमारा फिस्ट अप्शन करेक्टर यह यह पादिस करेक्टर कि अप्शन करें कि अप्शन करें